नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल hindisahityawarta में। दोस्तों आज हम हिमाचल प्रदेश में हुए पीजीटी हिंदी के एग्जाम को डिस्कस करने जा रहे हैं। दोस्तों अगर इसमें कुछ त्रुटि रह जाए दोस्तों तो मुझे माफ़ कीजिएगा, क्योंकि अपनी ओर से मैंने पूरी कोशिश की है कि आप तक जो सही उत्तर हैं उनको पहुंचाने की, और या जो मुझे लगा कि इन प्रश्नों का उत्तर यही हो सकता है। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आएगा। इस वाले पोर्शन में हम सिर्फ हिंदी साहित्य से रिलेटेड जो प्रश्न पूछे गए थे दोस्तों उसमें उनको ही डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले देखिए प्रश्न नंबर 21, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का हिंदी साहित्य का इतिहास सर्वप्रथम किसकी भूमिका में प्रकाशित हुआ था? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा हिंदी शब्द सागर की भूमिका में। प्रश्न नंबर 22 है दो-, दोस्तों, साहित्य जनता की चित्तवृत्ति का संचित प्रतिबिंब होता है, यह कथन किसका है? तो दोस्तों यह कथन है आचार्य रामचंद्र शुक्ल का। अगला प्रश्न है देखिए प्रश्न नंबर 23, तो इसमें कहते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी भाषा संविधान की 8वीं अनुसूची में सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा भोजपुरी। ध वर्ण का उच्चारण स्थान है दंत्य। क्लियर है दोस्तों। औरत शब्द किस भाषा का है? औरत जो शब्द है दोस्तों वो है अरबी भाषा का। एक या अधिक अक्षरों से बनी हुई स्वतंत्र सार्थक ध्वनि को क्या कहते हैं? तो इसका जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा शब्द। ठीक है, वस्तुओं के विषय में विधान करने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो वस्तुओं के विषय में जो विधान करते हैं दोस्तों उन्हें कहती हैं क्रिया। क्लियर है दोस्तों। अब हम प्रश्न नंबर 28वां देख लेते हैं दोस्तों। ये कहते हैं कि जिस समास में दूसरा पद प्रधान रहता है वहां कौन सा समास होता है? तो अव्ययी भाव में प्रथम पद समा-, प्रथम पद जो है प्रधान होता है, जबकि द्वंद्व समास में दोनों और बहुव्रीहि में कोई भी पद प्रधान नहीं होता, उसमें कोई तीसरा पद प्रधान होता है, वो उसके लिए रूढ़ हो गया होता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी तत्पुरुष समास। न वर्ग का न किस वर्ग का व्यंजन है? तो दोस्तों जो न है वो है त वर्ग का आखिरी वर्ण। क्लियर है। निम्नलिखित में से कौन सी उपभाषा राजस्थानी हिंदी की नहीं है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों मगही। मगही जो है बिहारी हिंदी के अंतर्गत आता है। ठीक है, अगला है बुंदेली किस हिंदी की बोली है? तो जो बुंदेली है दोस्तों वो है पश्चिमी हिंदी की बोली। क्लियर है। फिर आता है आपको आपका प्रश्न कि कितने वर्षों के हिंदी साहित्य के इतिहास को आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चार कालों में विभक्त किया है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर है देखिए ऑप्शन ए 900। पद्मावती समय किस काव्य रचना का अंश है? तो पद्मावती जो समय है दोस्तों वो पृथ्वीराज रासो का 20वां समय माना जाता है, है ना। तो 20वां जो समय है वो है पद्मावती समय और ये पृथ्वीराज रासो का है। क्लियर है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है देखिए, जागनिक के आल्हा वीर गीत किस ऋतु में गाए जाते हैं? तो जो आल्हा है दोस्तों वो कहाँ पर गाया जाता है? वैसे उत्तर प्रदेश में गाया जाता है और कि कब गाया जाता है? वर्षा ऋतु में गाया जाता है। कुमारपाल प्रतिपोत गद्य पद्यमय संस्कृत प्राकृत काव्य के लेखक। देखिए ये रचना जो है आदिकालीन रचना है और इसके रचनाकार सोमप्रभ सूरी हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दोस्तों। अगला है गीतावली की रचना गोस्वामी ने सूरदास के अनुकरण पर की है। बाल लीला के कई एक पद ज्यों के त्यों सुरसागर में भी मिलते हैं, केवल राम श्याम का अंतर है। यह कथन किस आलोचक का है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल। हिंदी साहित्य के इतिहास से ये पंक्तियां उद्धृत की गई हैं। क्लियर है दोस्तों। अगला है कि अष्टछाप के कवि किस दार्शनिक मत को मानने वाले थे? तो अष्टछाप के जो कवि मानते थे दोस्तों, वो मानते थे शुद्धाद्वैतवाद को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। क्लियर है दोस्तों? अगला प्रश्न है, रास पंचाध्यायी किसकी रचना है? तो रास पंचाध्यायी दोस्तों नंददास की रचना मानी जाती है। मीराबाई का मीराबाई की उपासना किस प्रकार की थी? तो दोस्तों ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो मीराबाई की जो रचना है दोस्तों वो है माधुर्य भाव की भक्ति। मीराबाई की जो उपासना है दोस्तों किस प्रकार की है? माधुर्य भाव की भक्ति है उनमें। अमीय हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार, जियत मरत जोकी जोकी परत जे ही चितवत एक बार। उपयुक्त दोहे के रचयिता। तो इस दोहे के रचयिता हैं दोस्तों रसलीन, हालांकि यहाँ पर रसनिधि है तो इनमें से कोई नहीं। क्लियर है? विराग उत्पन्न होने पर वृंदावन जाकर घनानंद की संप्रदाय के वैष्णव हो गए थे। तो विराग उत्पन्न होने पर वृंदावन जाकर वो कहाँ पर चले गए थे? वृंदावन तो गए थे, लेकिन किस संप्रदाय में हो गए थे दीक्षित? वो निम्बारक संप्रदाय में वैष्णव हो गए थे। क्लियर है दोस्तों? अगला है कि मनोहर किस सूफी काव्य का कथानायक है? तो जो मनोहर है दोस्तों वो है मधुमालती। तो इसका आंसर क्या होगा? मधुमालती। क्लियर है? फिर है प्रश्न नंबर 43, देखिए इसमें कहता है कि अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, दास मलूका कहे गए सबके दाता राम। आलसियों का यह मूल मंत्र देने वाले मलूक दास किस काव्यधारा के कवि थे? तो वो थे ज्ञानाश्रयी निर्गुण काव्यधारा के कवि। ठीक है दोस्तों, अगला है कि खेती न किसान को, भिखारी को न भीख, बलि बनिक को बनिज न चाकर को चाकरी, जीविका वहीन लोग सिद्ध मान सोचे, बस कहें एक एकन सो कहाँ जाई का करी। उपयुक्त काव्य पंक्तियों के रचयिता। तो दोस्तों ये पंक्तियां हैं गोस्वामी तुलसीदास जी की। क्लियर है दोस्तों? इसलिए इसका उत्तर जो होगा ऑप्शन ए, गोस्वामी तुलसीदास। कर्म जोग पुनि ज्ञान उपासन सब ही भ्रम भरमायो, श्री बल्लभ गुरु तत्व सुनायो, लीला भेद बतायो। उपयुक्त काव्य पंक्तियों में उद्धृत लीला तत्व जानने का आत्मसाक्ष्य किस कवि का है? ये प्रश्न रिपीटेड है दोस्तों, पीछे भी ये एग्जाम में पूछा गया था, शायद पीजीटी के एग्जाम में पूछा गया था। तो उसमें देखिए ये सूरदास की पंक्तियां हैं और लीला तो जानने का आत्मसाक्ष्य किस कवि का है? तो सूरदास का है। हालांकि यहाँ पर सूरदास नहीं है, तो इसलिए ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य, तो इसमें साकेत, लोकायतन, कामायनी और उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन डी, क्योंकि खड़ी बोली का जो प्रथम महाकाव्य है दोस्तों वो है प्रिय प्रवास, हरिऔध का, 1914 में लिखा गया था। क्लियर है? निम्नलिखित में से कौन सा नाटक लाला श्रीनिवास दास का नहीं है? तो दोस्तों रणधीर, प्रेम मोहिनी, तप्ता संवरण और संयोगिता स्वयंवर, ये तीन नाटक किसके हैं? लाला श्रीनिवास दास के हैं, जबकि नल दमयंती इनका नाटक नहीं है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन है देखिए, हम कौन थे और क्या हो गए और क्या होंगे अभी, आओ विचारें आज मिलकर ये समस्याएं सभी। राष्ट्रीय भावना और जागरण स्वर की प्रधानता से युक्त उपयुक्त काव्य पंक्तियों के रचयिता कौन है? तो दोस्तों इसके रचयिता हैं मैथिली शरण गुप्त। निम्नलिखित में से कौन सी काव्य रचना मुख्यतः स्त्री जीवन की विडंबना को चित्रित करती है? तो दोस्तों ये देखिए ऑप्शन सी इसका सही होगा, प्रलय की छाया। क्लियर है दोस्तों?
अगर आपको लगता है कि कुछ आंसर मैं गलत बता रहा हूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं दोस्तों। हम अपनी ओर से कोशिश पूरी कर रहे हैं, लेकिन कुछ एक प्रश्न हो सकता है कि ऊपर नीचे हो जाएं तो आप उनमें बेझिझक कह सकते हैं और वो चीज़ें हम एक बार फिर से उसको रिवाइज करके देख लेंगे कि कौन सी सही है। क्लियर है दोस्तों? अगला देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से निराला की कौन सी काव्य रचना प्रगतिवादी विचार दर्शन से प्रभावित है। तो इनकी जो प्रगतिवादी विचार दर्शन से प्रभावित कविता है दोस्तों वो है कुकुरमुत्ता। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है, मैं बचपन को बुला रही थी, बोल उठी बिटिया मेरी, नंदवन सी फूल उठी वह छोटी सी कुटिया मेरी। हृदय को प्रभावित करने वाली वात्सल्य अनुभूति से युक्त यह कविता किसकी है? तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो है सुभद्रा कुमारी चौहान। तो ऑप्शन ए इसका सही होगा दोस्तों, सुभद्रा कुमारी चौहान की ये पंक्तियां हैं। अगला है कि मिथक के संबंध में निम्न के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो दोस्तों मिथक अतीत से अपने को अलग करने का उपक्रम है, तो ऑप्शन सी इसका सही होगा मेरे अनुसार। अगर आपको कुछ लगता है कि इसमें कुछ गड़बड़ है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। तो क्लियर है दोस्तों। उसके बाद देख लेते हैं कि सामूहिक अवचेतन सिद्धांत के प्रतिपादक थे, तो इसका होगा दोस्तों option B Carl Gustav Jung. ठीक है दोस्तों, कार्ल गुस्ताव युंग अपने साहित्यकार साथियों के संस्मरणात्मक रेखाचित्र महादेवी वर्मा ने अपनी किस पुस्तक में लिखे हैं? तो दोस्तों देखिए, अपने समकालीन जो साथी थे या साहित्यकार साथी थे इनके, वो कौन थे? पथ के साथी। इसमें इन्होंने क्या किया है, इस रेखाचित्र में अपने साथियों का संस्मरणात्मक रेखाचित्र इन्होंने इसमें लिखे हैं। क्लियर है दोस्तों। अगला है कि निम्नलिखित में से कौन सा गीति नाट्य सुमित्रानंदन सुमित्रानंदन पंत द्वारा रचित है? तो इनका जो गीति नाट्य है दोस्तों वो है शिल्पी। क्लियर है दोस्तों, इनका कौन सा गीति नाट्य है? शिल्पी। ठीक है, फिर आता है उत्तर प्रियदर्शी किसकी रचना है? तो दोस्तों उत्तर प्रियदर्शी रचना है वो है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय की। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? अज्ञेय। क्लियर है। अगला जो आखिरी प्रश्न है देखिए वो है कि जब एक ही शब्द एक ही अर्थ में अनेक बार प्रयुक्त हो तथा किसी आकस्मिक भाव को प्रकट करे तो वहां कौन सा अलंकार होता है? दोस्तों इसमें ऑप्शन है अनुप्रास, विप्सा, पुनरुक्ति प्रकाश या फिर यमक। तो दोस्तों ऑप्शन बी या सी में से इनमें कोई होना चाहिए, लेकिन बी को मैं मानता हूं कि इसमें बी होगा। क्लियर है। अगर पुनरुक्ति प्रकाश भी लग रहा है किसी को तो वो भी, इसको भी हम डिस्कस कर सकते हैं पुनः कि इसमें कौन सा होगा। अभी फिलहाल इसमें जो मुझे लग रहा है वो विप्सा इसमें अलंकार होगा। क्लियर है दोस्तों। अगला जो प्रश्न है दोस्तों, शब्दार्थों सहित काव्यम अर्थात शब्द और अर्थ का सहित भाव ही काव्य है, किसका कथन है? तो दोस्तों यह कथन है आचार्य भामह का। विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति, आचार्य भरत के इस रससूत्र की व्याख्या सर्वप्रथम किस आचार्य ने की थी? तो दोस्तों सबसे पहले ये की थी भट्ट लोलट ने, ठीक है, उत्पत्तिवाद में, ठीक है। तो अगला जो है देखिए, बायोग्राफिया लिटरेरिया किसकी कृति है? तो ये है दोस्तों कॉलरिज की। सही आंसर क्या होगा इसका? कॉलरिज। अंग्रेजी शासनकाल में हिंदी के संबंध में आम फहम और खास पसंद भाषा का उपदेश किसने दिया था? तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन बी, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। अगला जो प्रश्न है देखिए, प्रश्न नंबर 63, बीती विभावरी जागरी अंबर पनघट में डुबो रही ताराघट उषा नागरी किसके द्वारा रचित काव्य गीत है? तो यह है ऑप्शन डी जयशंकर प्रसाद। निम्नलिखित में से किस कहानी में संयुक्त परिवार परिवार की मर्यादा को प्रतिष्ठित किया गया है? तो ये ऑप्शन बी होगा इसका राइट आंसर, बड़े घर की बेटी। क्लियर है दोस्तों। निम्नलिखित में से किस नाटक में वैदिक कालीन पृथु की समस्याओं को नेहरू युग की समस्याओं से जोड़ा गया है? तो नेहरू थे प्रथम प्रधानमंत्री, इसीलिए इसका आंसर को हम इस तरीके से भी निकाल सकते थे, पहला राजा। क्लियर है दोस्तों, डी होगा इसका राइट आंसर। अगला है कि दिलो दानिश किसकी औपन्यासिक रचना है? तो दिलो दानिश जो रचना है दोस्तों ये है कृष्णा सोबती की। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो देखिए, कई दिनों तक चूल्हा रोया चक्की रही उदास, कई दिनों तक कानी कुतिया सोई उसके पास, उपयुक्त काव्य पंक्तियों के रचयिता हैं। तो दोस्तों इस जो पंक्ति है, ये जो अभी हमने पढ़ी, इसके जो रचयिता हैं वो है नागार्जुन अकाल, और उसके बाद इनकी ये कविता है दोस्तों, उसमें से इसको लिया गया है। निम्नलिखित में से कौन तार सप्तक के कवि हैं? रामविलास शर्मा, गिरिजा कुमार माथुर, प्रभाकर माचवर माचवे। तो ये सभी इसमें क्या है, तार सप्तक के कवि हैं। निम्नलिखित में से कौन सी कृति यम नचिकेता की कहानी पर आधारित है? तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी आत्मजय। प्रेमचंद की किस उपन्यास की उपन्यास में दहेज की कुप्रथा और अनमेल विवाह का भीषण परिणाम दिखाया गया है? तो इसका आंसर होगा निर्मला। निम्नलिखित में से कौन सी द्विवेदी युगीन हिंदी कविता की प्रवृत्ति की विशेषता नहीं है? तो इसमें होगा ऑप्शन बी व्यक्तिकता। क्लियर है दोस्तों। भारतेंदु का कौन सा नाटक नाट्यरासक या लास्य रूपक कहा जाता है? ऑप्शन डी भारत दुर्दशा। ठीक है दोस्तों, जयचंद के मूर्खतापूर्ण कुचक्र के कारण पृथ्वीराज के अंत का चित्रण किस नाटक या किस नाट्य रचना में हुआ है? तो 73 का जो उत्तर होगा दोस्तों वो होगा प्रायश्चित में। किसमें है ये? प्रायश्चित में, ऑप्शन बी। किस साहित्यकार ने अपनी आत्मकथा को स्मृति यात्रा यज्ञ कहा है? तो दोस्तों ये कहा है हरिवंश राय बच्चन जी ने। क्लियर है। निम्नलिखित में से कौन सा निबंध हजारी प्रसाद द्विवेदी का नहीं है? तो इसमें होगा ऑप्शन डी रेती के फूल, ये इनका नहीं है।
शशि बदनी यह नायिका ताप हरित है जोय, उपयुक्त काव्य पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो दोस्तों इस प्रश्न का अभी तक मुझे सही उत्तर नहीं मिल पा रहा है, तो मैं आपको इसके बारे में जानकारी नहीं दे पाऊंगा अभी फिलहाल के लिए, इसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहूंगा। अगला जो प्रश्न है दोस्तों वो है निसंदेह शब्द में कौन सी संधि है? तो दोस्तों निसंदेह में शब्द संधि है विसर्ग संधि। कारवां किसका एकांकी संग्रह है? तो कारवां है दोस्तों भुवनेश्वर का, तो इसमें होगा ऑप्शन ए भुवनेश्वर। क्लियर है। मौन भी अभिव्यंजना है, जितना तुम्हारा सच है उतना ही कहो। अनुभूति और अभिव्यक्ति में अद्वैत स्थापित करने वाला यह कथन किसका है? तो यह है ऑप्शन सी अज्ञेय का। क्लियर है दोस्तों। 79 का देखिए क्या होगा, सी। ठीक है। फिर है उसके बाद परम अभिव्यक्ति लगातार घूमती है जग में, पता नहीं जाने कहाँ जाने कहाँ वह है। ये काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? तो दोस्तों ये ली गई हैं मुक्तिबोध की जो रचना है अंधेरे में, वहां से। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न है देखिए, निम्नलिखित मध्यकालीन हिंदी कवियों का रचनाकाल की दृष्टि से सही अनुक्रम क्या है? तो देखिए दोस्तों सबसे पहले इसमें आते हैं आपके बिहारी। इनका जन्म कब हुआ है? बिहारी का जन्म हुआ है पंद्रह सौ पचानवे ईस्वी में। और मतीराम जो ऑप्शन बी है देखिए ये इसका सही होगा। मतीराम का जो जन्म वर्ष है दोस्तों वो है 1617, जबकि पद्माकर सोलह सौ तिरपन और देव सोलह सौ तिहत्तर। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि इसका जो आंसर है वो क्या होगा, वो होगा ऑप्शन बी। क्लियर है। प्रकाशन काल की दृष्टि से महादेवी वर्मा की काव्य रचनाओं का सही अनुक्रम। तो देखिए दोस्तों इसमें जो 82 प्रश्न नंबर है उसका भी ऑप्शन बी सही होगा। निहार 1932, रश्मि 1935 और नीरजा 1936 और दीपशिखा 1942। क्लियर है दोस्तों, तो ये इसका सही आंसर होगा बी। क्लियर है। प्रकाशन काल की दृष्टि से रामधारी सिंह दिनकर की काव्य रचनाओं का सही अनुक्रम है। तो 83 का जो होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन ए। देखिए कुरुक्षेत्र लिखी गई 1946 में, रश्मिरथी उन्नीस सौ बावन, उर्वशी उन्नीस सौ इकसठ और परशुराम की प्रतीक्षा उन्नीस सौ तिरसठ। क्लियर है दोस्तों। तो देखिए अगला जो आखिरी प्रश्न है दोस्तों वो है हिंदी कविता के विकासात्मक समझ के साथ निम्नलिखित काव्य प्रवृत्तियों और विशेषताओं का सही अनुक्रम। इस प्रश्न में भी दोस्तों मैं पूरी तरह से श्योर नहीं हूं कि इसका कौन सा आंसर होगा, लेकिन मैं सी के साथ जाऊंगा। अगर आपको लगता है कि इसका आंसर सी है या कुछ और है दोस्तों तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल मैंने दोस्तों सभी प्रश्न को आपको बताने की कोशिश की है कि किस प्रश्न का क्या उत्तर होना चाहिए। अगर आपको लगता है दोस्तों कि इस वीडियो में इस पूरे जो हमने इस चीज़ को डिस्कस किया उसमें कहीं हमसे कुछ गलतियां हुई हैं या किसी प्रश्न में कुछ डाउट है तो आप वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे बता सकते हैं। हम वहां पर एक बार फिर से इनका जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा दोस्तों तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। तो जल्द मिलेंगे अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।